दोस्तो वजन बढ़ाने के लिए चने को एक सूपर फूड बाना गया है दोस्तो आपने सुना होगा या या यूटूब पर आपने कई वीडियो में देखा होगा कि वजन बढ़ाने के लिए चने बेस्ट हैं तो आपने बिल्कुल सही सुना रहा है पर कौन से चने खाने चाहिए कैसे खाने चाहिए ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि किसी भी चीज का फायदा आपको तभी मिलेगा जब आप उसे सही तरीके से और सही समय पर खाऊगे तो आज इस यूडियो मैं आपको बताऊँगा कि वजन बढ़ाने के लिए चने कब कैसे और कितने खाने चाहिए और ये भी बताऊँगा कि चने खाने के और भी क्या क्या benefits हैं दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए चने आप कई तरह सिखा सकते हैं सबजी बनाके, रात के भीगे चने, उसे अंकुरित करके या फिर भुने चने दोस्तों वैसे तो हर तरह के चने खाने से वजन बढ़ता है तो आप रात के भीगे चने खाओ ये सबसे बेस्ट है आपने क्या करना है रात को एक मुठी चने लेने है और उसे भिगो देना है और सुभे उठके खाली पेटों से खा लेना है आपने ब्रेकवास्ट से आदा गंटा पहले उसे खाना है तो आदे घंटे के बाद आपने ब्रेकवस्ट करना है ऐसा करने से आपका वजन तेजी से बढ़ने लगेगा और दोस्तों अगर रात को चने के साथ आप 10-12 किश्मिश भी बिगो कर रख लें मतलब जब आप चने भीगो रहे हो उसी के साथ आपने किश्मिश भी बिगो के रख देनी है और सुभे उसे भी खा लेना है मतलब दोनों चीजें आपने एक साथ खा लेनी है अगर आप ऐसा करोगे तो आपका वजन और तेजी से बढ़ने लगेगा और दोस्तों अगर आपने भुने चने खाने हैं तो आप स्नैक्स में खाएं शाम को 5-6 बजे के आसपास खाएं भीगे चने हजम होने में थोड़ा टाइम लगता है तो इसलिए शाम को भीगे चने न खाएं अगर आप ओने जल्दी आपना वजन बढ़ना चाते हो तो आप चने दिन में 2 बार भी खा सकते हो आप क्या कर सकते हो सोबे आप भीगे चने खा लिए और शाम को आपने भुने चने खा लिए ऐसा करने से आपका वजन ओटेजी से बढ़ने लगेका और हाँ दोस्तों अगर आप शाम को भुने चने के साथ थोड़ा सा गुड़ भी खा लेते हो तो आपका वजन और तीजी से बढ़ेगा तो ये याद रहे भीगे चने सुबह खाने हैं भुने चने शाम को या फिर शाम को आप भुने चने का चाठ बना कर भी खा सकते हो कहें लिए खा enter order तो वीगे चने कम खाकें उसकी जगाज साम को ब्हुने चने करते हैं यह आप एक काम कर सकते हैं आप चने को अंकुरित करके उसे मतलब दोच से दिन तिन राप रख सकते हैं और फिजब वो अंकुरित हों जब स्प्राउट्स बन जाएं तब उसे आप खा लें उससे डाइजेशन में प्रॉब्लम नहीं होगी बलकि डाइजेशन सिस्टम ठीक होगा आपकी पाचन करिया बिल्कुल ठीक होगी औ वो भी आपके शरीर को लगेगा क्योंकि उसमें एंजाइम होते हैं जिससे आपको फाइबर मिलेगा और अंकुरित चने खाने से प्रोटीन भी ज्यादा मिलेगा तो अगर आपको आपके भीगे चने खाने में दिक्कत आ रही है आप 2-3 दिन खा के देखो अगर वो आपक पहले फिर आप अंकुरित चने बना के लख लें तो अगर आपको डाइजरेशन की प्रोब्लम है खाया पिया नहीं लगता आपको पेट में गैस अपर चन जैसी प्रोब्लम रहती है तो आप रात के भीगे चने खाने की बजाए आप अंकुरित चने करके खा सकते हैं तो यह तो बात होई वजन बढ़ाने के लिए चने कब और कैसे खाएं तो दोस्तो आप बात करते हैं चने की और क्या क्या फायदे हैं नमबर एक दोस्तो चना खाने से वजन तेजी से बढ़ता है चाहे आप भीगे चने खाएं या फिर भुने चने खाएं दोनों से वजन ते तो उसे testosterone level boost होता है वो testosterone level boost होने से आपको मालूम है कि कितने फायदे होंगे उससे आपके muscle का size भी तेजी से बढ़ने लगेगा आपको नींद अच्छी आने लगेगी तो इसलिए भीगे चने खाने से testosterone level boost होता है नमब चार दोस्तों अगर आप pre workout meal नहीं ले सकते तो आप workout करने से आदे से पोना घंटा पहले अगर भीगे चने खा लेते हो तो आप workout अच्छा कर पाओगे जिम में heavy weight lift कर पाओगे तो इसलिए भीगे चने को आप pre workout में भी ले सकते हो नमब पांच दोस्तों भीगे चने हो चाए भूने चने हो इससे BP ठीक रहता है blood pressure control में रहता है नमब चे भीगे चने या भूने चने से sugar ठीक रहती है डायविटीक की problem नहीं होती नमब साथ भीगे चने से face की problem भी दूर होती है अगर आपको pimples हैं तो pimples भी दूर होते हैं face पे glow आता है face चमकदार बनता है दोस्तों आप तो आपको पता चली गया होगा कि चने कैसे खाएं कब खाएं जिसे वजन चल्दी बड़े तो भीगे चने आपने सुबह खाने हैं बुने चने शाम को बीगे चने दो चाहर दिन आप खाकर देखो digestion में problem आती है अगर नहीं हजम होता आपके पेट में दर्द होने लगता है तो आप दो चाहर दिन उस्से रखके अंकुरित करें और फिर उसे खाएं उसे digestion की problem नहीं होगी तो दोस्तों येती वीडियो चने पर की चने कब खाएं कैसे खाएं वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करणा शेर करणा मिलता हम अग्ली वीडियो में एक नही वरकावट के साथ नए जानकारी के साथ जिसे देखने के लिए सब्सक्राइब करना नब abuses तो में ते अगलिब दो में वाय दोस्तों